Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh public service commission Shimla ने recently assistant engineer civil for Jal Shakti विभाग एडवर्टाइजमेंट निकाली थी, जिसकी लास्ट डेट अब ख़त्म हो चुकी है। तो इसके रिगार्डिंग बहुत सारे कमेंट आ रहे थे। इलेवन उस एडवर्टाइजमेंट में टोटल पोस्टें थी, लेकिन तीन मई को कैबिनेट की तरफ से पंद्रह और पोस्टें अप्रूव करी गई हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की। तो सवाल ये था कि क्या वो पोस्टें ऐड हो सकती हैं उस एडवर्टाइजमेंट में, तो उसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और जिनको Syllabus के रिगार्डिंग कन्फ्यूज़न है उनको भी मैं बता चुका हूँ। इस, जो स्पेशली स्पेशली डेडिकेटेड वीडियो है उसके माध्यम से मैंने आपको बताया था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। और चलिए स्टार्ट करते हैं जो पॉइंट है हमारा कि क्या पोस्टें ऐड हो सकती हैं। तो ये एडवर्टाइजमेंट आप 2014 की देख सकते हो। ए Civil की वैकेंसी निकली थी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट के लिए। ब्रेकअप आपके सामने यहाँ पे बताया गया है कि कौन-कौन सी कैटेगरी की ये पोस्टें थी। इसके बाद क्या हुआ कि जब इस फॉर्म की लास्ट डेट कंप्लीट होगी तो उसके बाद इसमें और पोस्टें ऐड हुई, पीडब्ल्यूडी की आठ और पोस्टें ऐड हुई थी, जिसके लिए क्या हुआ कि पोर्टल को एक बार दोबारा फिर से खोला गया था और फिर से जो कैंडिडेट जिन्होंने अप्लाई नहीं करा था वो अप्लाई कर सकते थे। उसके बाद बाद क्या हुआ कि अलग department, department of MPP and power की दो पोस्टें अनरिजर्व की और इसमें ऐड हुई, तो दोबारा पोर्टल को खोला गया, फिर एक साथ ही एग्ज़ाम हुआ था। तो ऐसा कि पोस्टें ऐड हो सकती हैं, लेकिन अगर आपने गौर किया होगा तो जो यहाँ पे ब्रेकअप ऑफ पोस्ट है, तो यहाँ पे जो पोस्टें और ऐड हुई या इसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ एमपीपी की जो पोस्टें और ऐड हुई, तो उसमें जो कैटेगरी है जो यहाँ पे आपको अनरिजर्व की पोस्टें देखने को मिल रही है, अनरिजर्व एक्स सर्विसमैन की, एसटी की, एससी की है, तो डिपेंड करेगा कि जो पंद्रह पोस्टें अप्रूव हुई हैं उसमें कैटेगरी की कौन सी है, उसमें सब कैटेगरी क्या है, किस हिसाब से ब्रेकअप है, तो उसके बाद ही वो पोस्टें ऐड हो सकती हैं। सबसे पहले क्या होगा कि उनकी फाइल जो है कैबिनेट से अभी तक डिपार्टमेंट आ चुकी होगी। डिपार्टमेंट से उनकी जो लेटर है, रिक्वेस्ट जो जाती है Himachal Pradesh public service commission Shimla जाएगी, फिर वो अपने लेवल पे देखेंगे कि क्या ये पोस्टें उसमें ऐड हो सकती हैं। अगर ऐड नहीं हो पाएंगी तो हमें फर्दर उसका अलग से एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। Syllabus के रिगार्डिंग मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन अगर ये पोस्टें ऐड होती हैं तो एग्ज़ाम फिर इस साल के एंड में होगा। अगर पोस्टें ऐड नहीं होती हैं तो अगस्त या सितंबर में आपको एग्ज़ाम देखने को मिल जाएगा। Syllabus के रिगार्डिंग मैंने आपको बता दिया कि अगर Syllabus में उनको बदलाव करना होता, अगर उनको पेपर वन पेपर टू करवाने होते तो वो एडवर्टाइजमेंट को होल्ड करते और अभी जो उन्होंने नए रूल्स निकाले उसके बाद ही आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलती। अगर उन्होंने पहले एडवर्टाइजमेंट निकाल दी, रूल्स बाद में आए, तो उसके बाद भी कोई ना कोई नोटिफिकेशन अभी तक देखने को मिल गई होती, जो कि अभी तक नहीं आई हुई है। बाकी इसके रिगार्डिंग अगर और मतलब आपको और अपडेट चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों को यहाँ से बताने के बाद भी कंफ्यूजन रहती है, तो आप Himachal Pradesh public service commission Shimla के हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हो। वो कॉल उठा उठा लेते हैं मतलब, और वहाँ पे आप उनसे पूछ सकते हो, वो आपको बता देंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।